एक पड़ोसी है हमारा चाइना, और आप सभी जानते हैं कि चाइना की वही नीति है जो एक समय अंग्रेजों की हुआ करती थी, विस्तारवादी नीति। और आप देखिए कि चाइना की सीमा जितने भी देशों से लगती है, लगभग सभी से उसका सीमा विवाद बना हुआ है। भारत से भी उसका सीमा विवाद बना हुआ है। आप देखिए लद्दाख वाला हिस्सा हो, हिमाचल प्रदेश हो, उत्तराखंड हो, सिक्किम हो, अरुणाचल प्रदेश हो, पाँच राज्यों की हमारी सीमा लगती है चाइना से। और आप देखिए लद्दाख के यहाँ कुछ समय पहले हमारे सैनिकों के बीच झड़प भी हुई थी, और जिसमें आपने देखा था कि हमारे सैनिक शहीद भी हुए थे और यहाँ कब्जा किए करके बैठा हुआ है। और अरुणाचल प्रदेश में आप देखिए उसने गाँव बसा लिए, हेलीपैड बना रहा है। और आप देखिए कि इस तरह की खबरें आती रहती हैं। और हमारी सरकारों में भी कमी है। आप सभी जानते हैं कि अगर अभी हाल ही में एक खबर आई हुई है कि पूर्वी लद्दाख जो गोगरा हॉट स्प्रिंग क्षेत्र है ना, यहाँ से सैनिक, चाइना के जो सैनिक हैं वो पीछे हटने को तैयार हो गए। जब यहाँ घुसे ही नहीं थे तो हट कहाँ से रहे हैं? क्योंकि आपने देखा है पहले सरकार की तरफ से ये बयानबाजी चलती रही कि कोई हमारी सीमा में नहीं घुसा हुआ है। तो यही सवाल उठते रहते हैं। और आप लोग चाइना के बारे में जान लीजिए। आप सभी जानते हैं कि बीजिंग इसकी राजधानी है और यहाँ आप लोग शंघाई एक शहर भी देखते होंगे, तो वो भी आप लोगों को यहाँ देखने को मिलेगा। ठीक है, तो उसे भी याद रखिएगा आप लोग। और ये आपका कब हुआ था, इस आज़ाद कब हुआ था? एक अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास में इससे आज़ादी मिली थी। हमें पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी मिल गई थी। हमारे बाद ये आज़ाद हुआ है और हमसे आगे है, आप सभी जानते हैं। जीडीपी के मामले में देख लीजिए, सैनिक क्षमता के मामले में देख लीजिए, कई क्षेत्रों में यह हकीकत है, कड़वी सच्चाई है। और आप देखेंगे जनसंख्या में हमसे ज़्यादा है, आप सभी जानते हैं, दूसरे नंबर पर आते हैं हम लोग जनसंख्या में। और आप देखिए एक map आप लोग यहाँ ये देख लीजिएगा। देखिए अक्साई चीन, इस हिस्से पर आप देखेंगे चाइना कब्जा करके बैठा हुआ है। और ये देखिए ये भी आपका चाइना के हिस्से में है। और ये आप देखिए पूरा हिस्सा जो दिख रहा है ना, ये पाकिस्तान कब्जा करके बैठा हुआ है। हमारा क्षेत्र है, हम लोगों ने कब्जा छोड़ा नहीं है, ये हमारा ही कब्जा है, मतलब क्षेत्र हमारा है, कब्जा ये दोनों देश किए हुए हैं। तो आज हम लोग इसके बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेते हैं, आखिर ये मामला है क्या। हाल ही में भारतीय और सैन, चीनी सैनिकों ने पूर्वी लद्दाख के गोगरा हॉट, हॉट स्प्रिंग क्षेत्र में पेट्रोलिंग पिलर पंद्रह से हटना शुरू कर दिया है। एक बात आप लोगों को यहाँ और बता देता हूँ। मान लीजिए कि आपका पड़ोसी है, आपकी जमीन है, वो पड़ोसी क्या करता है कि आपकी जमीन पर कुछ करना शुरू कर देता है, कब्जा कर लेता है। और आप देखिए वो एक किलोमीटर आपकी कब्जा एक तरह से जमीन को कब्जा कर लेता है। उसके बाद वो कहता है कि समझौता कर लीजिए।
500 मीटर मैं पीछे हट जाता हूं, 500 मीटर आप पीछे हट जाइए, यानी कि 500 मीटर तो हमारी जमीन चली गई, आपकी जमीन चली गई। तो चाइना की यही रणनीति रहती, यही नीति रहती है। अब देखिए कि विवादित क्षेत्र हमारे ही क्षेत्र को उसने बना दिया। दोनों देशों की सेनाएं अप्रैल 2020 में इस से इलाके में टकराव की स्थिति में थी और यह कदम उज्बेकिस्तान में शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन से पहले आया है। इसके एससीओ के बारे में बता देता हूं आप लोगों को, एससीओ से भी क्वेश्चंस आते रहते हैं और आप लोग अपनी परीक्षाओं के पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखिए। इस तरह के अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से हर साल आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस आते हैं, चाहे आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी क्यों ना कर रहे हो, स्टेट PCS हो, सिविल सर्विस हो या वनडे एग्जाम होते रहते हैं, आप देखते हैं सेंट्रल लेवल पर भी और स्टेट स्टेट लेवल पर भी तमाम एग्जाम होते हैं। और आप देखेंगे एससीओ की स्थापना पंद्रह जून उन्नीस पंद्रह जून सन 2001 में हुई थी और बीजिंग चाइना में इसका आपको हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। ये आप लोग एक map देख लीजिए, देखिए आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा साफ साफ पूरा, ठीक है। ये हॉट स्प्रिंग हो गया, गलवान घाटी हो गई, ये देखिए कहाँ से कब्जा किए बैठा हुआ है। अब तो आप जानते हैं कि लद्दाख और जम्मू कश्मीर दो अलग केंद्र शासित प्रदेश बना दिए गए। पहले आप देखते थे कि पूरा जम्मू कश्मीर ही हुआ करता था, अब आपको मालूम है कि 2019 में ये दो राज्य बन चुके हैं। और लद्दाख की राजधानी लेह है, इसकी सीमा चाइना, अफगानिस्तान और पाकिस्तान से लगती है। जम्मू कश्मीर की केवल पाकिस्तान से लगती है। और जम्मू कश्मीर में आपकी विधानसभा होगी दिल्ली की तरह, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगर हम लोग वर्तमान शांति समाधान की मुख्य विशेषताओं की बात करें तो मई 2020 से चल रहे गतिरोध को समाप्त करने के लिए एक कदम आगे बढ़ते हुए भारतीय और चीनी सेनाओं ने पूर्वी लद्दाख के गोगरा हॉट स्प्रिंग क्षेत्र में पेट्रोलिंग पॉइंट 15 से हटना शुरू कर दिया है। पीपी 15 ला लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा के साथ पैंसठ पेट्रोलियम पॉइंट पेट्रोलिंग पॉइंट बिंदु में से एक है। यह शांति समाधान समन्वित और नियोजित तरीके से शुरू हुआ है और जी जो सीमावर्ती क्षेत्रों में शांति और स्थिरता के लिए अत्यंत आवश्यक है। शांति समाधान पर पहले से हुई वार्ता के अनुसार देश दोनों देशों दोनों पक्षों द्वारा सैनिकों को वापस लेने के साथ के बाद संघर्ष बिंदुओं पर एक बफर जोन बनाया जाए जाना है और पूरी तरह शांति समाधान के बाद नए पेट्रोलिंग मानदंडों पर कार्य किया जाएगा। और आप देखेंगे भारत चीन कोर कमांडर स्तर की बैठक सोलहवें दौर में सोलहवें दौर में शांति समाधान के बारे में सहमति बनी है। इससे पहले भी आप देखिए कई बार हो चुकी थी बैठक। सोलहवें दौर की वार्ता 17 जुलाई 2022 को भारत की और चुसुल सीमा कर्मियों के बैठक स्थल पर संपन्न हुई थी। मई 2020 में गतिरोध शुरू होने के बाद से दोनों पक्षों ने अब तक पैंगोंग त्सो के दोनों पक्षों की ओर से किए गए शांति समाधान के साथ 16 दौर की वार्ता की है। और पीपी पंद्रह से सैनिकों के पीछे हटने के साथ ही दोनों की सेनाओं सेना क्षेत्र में टकराव वाले सभी बिंदुओं से पीछे हट गई और जिसमें पेंगोंग तिसो पीपी पंद्रह हो, पीपी पंद्रह, पीपी चौदह, पीपी सत्रह ए के उत्तर और दक्षिण तट शामिल है। इसमें बारहवीं कॉप कमांडर स्तर की बैठक के बाद अगस्त 2021 में दोनों देशों की सेनाओं के बीच पीपी सत्रह ए में सीमा तनाव कम करने हेतु सहमत हुए थे और वे डैम चौक और डेप सांग, जिन्हें चीन ने लगातार यह कहते हुए स्वीकार करने से इनकार किया कि वे मौजूदा गतिरोध का हिस्सा नहीं है। और हॉट स्प्रिंग और गोगरा पोस्ट की अगर हम लोग बात करें तो हॉट स्प्रिंग चांग चेनमो नदी के उत्तर में आपको देखने को मिलेगा और गोगरा पोस्ट उस बिंदु के पूर्व में है जहाँ नदी गलवान घाटी से दक्षिण पूर्व में आने और दक्षिण पश्चिम की ओर मुड़ते हुए हैरिबिन मोड़ लेती है। और ये अचित पहाड़ी की काराकोरम रेंज के उत्तर में देखने को मिलेगा, जो पैंगोंग त्सो झील के उत्तर में और गलवान घाटी के दक्षिण पूर्व में देखने को मिलेगा। अगर इसके महत्व की बात करें, आप देखेंगे इससे अगर जमीन का महत्व ना होता तो यहाँ कौन कब्जा करने आता। यह क्षेत्र कोंग कोंग का दर्रे के करीब स्थित है, जो मुख्य दर्रों में से एक है। चीन के अनुसार यह दर्रा भारत और चीन के बीच सीमा को चिन्हित करता है और अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर भारत का दावा काफी हद तक पूर्व में है और क्योंकि इसमें पूरा अक्साई चीन क्षेत्र भी शामिल है। हॉट स्प्रिंग और गोगरा पोस्ट चीन के ऐतिहासिक रूप से दो सबसे आसान प्रांतों शिनजियांग और तिब्बत के बीच की सीमा के करीब आपको देखने को मिलेंगे। और जो भारत और चाइना के बीच आप लोग मैकमोहन रेखा देखते हैं ना, उसे चाइना मानता ही नहीं है। वो कहता है अंग्रेजों के समय ये रेखा तय की गई थी, उस समय हमारा कुछ इससे लेना देना ही नहीं था। अब इसमें आगे की राय क्या हो सकती है? भारत को टकराव वाले सभी क्षेत्रों से तनाव कम करने के लिए दबाव जारी रखना चाहिए चाइना पर, और साथ ही कोर कमांडर स्तर की वार्ता जारी रखना चाहिए, क्योंकि जब तक गतिरोध की स्थिति बनी रहती है तब तक संबंध सामान्य नहीं हो सकते। भारत को यथास्थिति की बहाली और एलएसी के साथ बहाली पर अपना रोक अड़िग रखना चाहिए। पूरी तरह से सौर ऊर्जा चले तीन चीन का सेमी सैटेलाइट ड्रोन, इसके बारे में जान लीजिए। चीन के पहले पूरी तरह से सौर ऊर्जा से चलने वाला मानव रहित हवाई वाहन ने अपनी पहली परीक्षा उड़ान सफलतापूर्वक पूरी की है, कर ली है, और जिससे सभी ऑन बोर्ड सिस्टम बेहतर तरीके से काम कर रहे हैं। ये आप देखिए अलग कोई टॉपिक है, लेकिन आप लोग इसे देख लीजिए, चाइना से जुड़ा हुआ। ड्रोन एक बड़ी मशीन है जो पूरी तरह से सौर पैनलों द्वारा संचालित होती है, जिसमें आप देखेंगे एक सौ चौंसठ फीट फीट के पंखे लगे हुए हैं। और आप देखेंगे कि इसमें आपका मॉर्निंग मॉर्निंग स्टार पाँच मॉर्निंग स्टार 50 नाम का यह ड्रोन 20 किलोमीटर की ऊंचाई से ऊपर उड़ता है, जहां बिना बादलों के स्थित वायु प्रवाह होती है। उच्च तुंगता, अधिक स्थिरता के साथ यूएवी यूएवी लंबी अवधि तक हवा में रह सकता है। यह विस्तारित अवधि इस ड्रोनों को क्रियाशील रहने हेतु सौर उपकरणों का अधिकतम उपयोग करने में मदद करता है। इस ड्रोन को हाई एल्टीट्यूड प्लेटफॉर्म स्टेशन या छद्म उपग्रह भी कहा जाता है। इसका महत्व अगर देखें तो यह बिना रुके यह बिना रुके महीनों वर्षों तक काम कर सकता है। यह उपग्रह जैसे कार्यों को करने में सक्षम है। यदि उपग्रह सेवाएं उपलब्ध नहीं हैं, उदाहरण के लिए समय संवेदी संचालन या युद्धकालीन व्यवधान के मामले में, तो निकट अंतरिक्ष यूएवी परिचालन अंतराल को भरने के लिए कदम उठा सकते हैं। और मॉर्निंग स्टार 50 की अधिक स्थिरता इसकी क्षमता को लंबी अवधि तक उपलब्ध कराने हेतु एक अतिरिक्त लाभ प्रदान करती है। और यह निगरानी मिशन चला सकता है और जिसके लिए इस महीनों तक परिचालन रहकर सीमाओं या महासागरों पर निगरानी रखने की आवश्यकता होती है। और इसका उपयोग वनाग्नि निगरानी, संचार और पर्यावरण प्रसार हेतु भी किया जा सकता है इसका। तो चलिए इस टॉपिक के बारे में एक सामान्य चर्चा करती रहनी चाहिए हमें, और हमें जानकारी भी होनी चाहिए हमारे और चाइना के बीच अगर इस तरह का कोई मामला है तो उसके बारे में एक ओवरव्यू होना चाहिए हमारे पास। और भी किसी टॉपिक के बारे में बात करनी हो तो आप लोग बता सकते हैं, उस पर भी हम लोग बात करते रहेंगे।